हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Xmart Study में। तो साथियों आज जो है इस टाइम देखो डेली इस टाइम डेली के करंट कराते हैं, लेकिन आज जो है आपको इस टाइम जीके के क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है। देखो जीके और करंट के क्वेश्चन मिक्स है, ठीक है। डेली आपको प्रीवियस इसमें एक्स्ट्रा डोज में जीके के क्वेश्चंस कराते थे, लेकिन ये जो क्लास है वो साथियों करंट और जीके का मिक्स क्लास है। करंट और जीके का मिक्स क्वेश्चंस का क्लास है। कुछ क्वेश्चन current affairs के भी हैं, ठीक है, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन जीके के हैं। तो साथियों आप लोग सभी साथी जो है फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। नए साथी अगर कोई भी पहली बार आए हैं आज क्लास में तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस। और आपको स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख रहा है, पहला क्वेश्चन ये रहा, आंसर करिए। और बिल्कुल सुपर फास्ट क्लास करेंगे साथियों, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा 12 से 15 मिनट में ये क्लास खत्म हो जाएगी। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है 50। देखो उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो साथियों देखिए उत्तरी पूर्वी मानसून जिसको लौटती हुई मानसून कहते हैं, ठीक है, इसको लौटती मानसून कहते हैं। और <clears throat> इसमें सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तमिलनाडु राज्य में, ठीक है। कब होती है? तो साथियों जाड़ों के मौसम में, खास तौर पर अक्टूबर नवंबर में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, ठीक है, क्लियर है। आगे देखिए 2011 की जो जनगणना हुई थी वो 15वीं जनगणना थी साथियों, ठीक है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या क्या है? तो देखो 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का स्थान है साथियों जनसंख्या के हिसाब से तीसरा, ठीक है। देखो सबसे अधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश की है, उसके बाद आता है महाराष्ट्र और फिर तीसरे नंबर पर आता है बिहार, ठीक है। तो देखो बिहार की जनसंख्या है 10.4 मिलियन। देखो एक मिलियन में 10 लाख होता है, ठीक है, तो उस हिसाब से आप देख लेना 10.4 मिलियन, ठीक है। आगे देखो मोहम्मद गोरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? तो देखो यहाँ करेक्ट आएगा कुतुबुद्दीन ऐबक को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा। आगे देखिए किस मुगल बादशाह को उसकी प्रजा शाही वेश में एक दरवेश यानी फकीर कहती थी? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर यहाँ क्या जाएगा साथियों, याद रखना औरंगजेब को, औरंगजेब करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिए क्वेश्चन, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो देखो अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो जरूर आपको यहाँ याद रखना है, देखो तारकनाथ दास जी ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा तारकनाथ दास। देखो गौतम बुद्ध में ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण यानी मृत्यु प्राप्त किया था, यानी गौतम बुद्ध की मृत्यु इनमें से किस स्थान पर हुई थी? तो देखना है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर अब क्या जाएगा।
तो साथियों आप सभी को याद रखना है गौतम बुद्ध की मृत्यु इनमें से किस जगह पर हुई थी? तो देखो करेक्ट आएगा कुशीनार या कुशीनगर में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा कुशीनगर में। आगे देखिए, श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस स्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने के लिए समुद्रगुप्त से अनुमति मांगी थी? तो देखो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर अब क्या जाएगा, तो जरूर याद रखना बोध गया। बोध गया आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। सभी साथी याद रखना बोध गया में। आगे देखो, किस कुषाण शासक ने सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं जारी की थी? कौन से कुषाण शासक हैं जिसने सबसे पहले स्वर्ण मुद्राएं जारी की थी? साथियों राइट आंसर क्या आ जाएगा? कडफिसस द्वितीय। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, कडफिसस द्वितीय। ठीक है, कुज-, कुजूल कडफिसस द्वितीय ने। आगे देखो, मसालों का बागान कहा जाने वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए मसालों का बागान कहा जाने वाला राज्य है साथियों केरल। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आएगा केरल। आगे देखिए, आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन कौन सा था? तो देखिए ब्रह्म समाज। आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन था ब्रह्म समाज, जिसकी स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय जी ने की थी। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो साथियों देखो करेक्ट आंसर, संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? तो अनुच्छेद 23-24 में, याद रखिए। आगे देखिए, देखो गंगे कोंड चोलपुरम का शिव मंदिर का निर्माण किसके समय में हुआ था? तो देखिए गंगे कोंड चोल चोलपुरम का शिव मंदिर का निर्माण किसके समय में हुआ था? तो जरूर आपको याद रखना है राजेंद्र प्रथम के समय में। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, राजेंद्र प्रथम के समय में। आगे देखिए 1870 ईस्वी में पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की थी? 1870 में पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की थी? तो जरूर आप सभी साथियों को याद रखना है एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय क्या होती है? देखो किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय कैसी होती है? तो साथियों किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय होती है उत्पादक कार्यों का योगफल, उत्पादक कार्यों का योगफल। ऑप्शन नंबर बी राइट आएगा। मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न में से किसको प्रदान किया जाता है? तो देखो मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न में से किसको प्रदान किया गया है? तो जरूर आपको याद रखना है सर्वोच्च न्यायालय को। सर्वोच्च न्यायालय आपका राइट आएगा option number A, very good. आगे देखिए पूर्व मध्यकाल में विजयालय ने चोल राज की स्थापना कब की थी? तो साथियों देखो पूर्व मध्यकाल में विजयालय ने चोल राज की स्थापना 846 ईस्वी में की थी। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आएगा। कुषाणों का संबंध किससे था? क्वेश्चन नंबर 17, ध्यान दीजिए कुषाणों का संबंध किससे था? तो साथियों याद आपको रखना है, देखो कुषाणों का संबंध था चीन के यूची जनजातियों से, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आएगा, चीन के यूची जनजातियों से। आगे देखिए हरियाणा राज्य कब बना था? हरियाणा राज्य कब बना था? साथियों ध्यान दीजिए हरियाणा राज्य का गठन 1 नवंबर 1966 को हुआ था। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आएगा। आगे देखिए यहाँ पर एक दो क्वेश्चन यार गलती से मिस्टेक हो गया है, छूट गया है। देखो, प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? प्रसिद्ध चेतक घोड़ा के नाम आपने सुना होगा कि चेतक जो है एक प्रसिद्ध घोड़ा था, तो किससे संबंधित है ये घोड़ा बताइए? चेतक तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था ना साथियों, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा ना, महाराणा प्रताप। देखो, नैषध चरित्र व खंडन खांड खाद के रचयिता श्रीहर्ष किस शासक के राजकवि थे? तो नैषध चरित्र व खंडन खंड खाद के रचयिता श्रीहर्ष किस शासक के राजकवि थे? तो आप सभी साथियों को याद रखना है जयचंद। जयचंद आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिए, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? तो देखना करेक्ट आंसर आ जाएगा अर्ध ऐतिहासिक काल में। अर्ध ऐतिहासिक काल ऑप्शन नंबर डी राइट है। आगे देखिए, भारत में मुद्रा स्फीति ज्ञात करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो साथियों, भारत में मुद्रा स्फीति ज्ञात करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो जरूर आपको याद रखना है थोक मूल्य सूचकांक का। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आ गया। आगे देखिए, अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो देखिए, अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो साथियों, अनुच्छेद दो में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा। आगे देखिए, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? तो देखो, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? तो आप सभी साथियों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए सभी साथी अब ध्यान से। तो साथियों, दसवीं पंचवर्षीय योजना में, दसवीं पंचवर्षीय योजना आपका यहाँ करेक्ट आएगा। आगे देखिए, विजय, <clears throat> देखो यहाँ विजय नगर आएगा, ठीक है, विजय नगर, विजय नगर पढ़ना, यहाँ थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, विजयनगर। देखिए विजयनगर, विजयनगर साम्राज्य में सैनिक विभाग किस नाम से जाना जाता था? तो साथियों, विजयनगर साम्राज्य में सैनिक विभाग कदाचार के नाम से जाना जाता था, तो कदाचार आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए, भारत में सर्वप्रथम सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कोयला का उत्खनन किस स्थान पर किया गया था? तो देखो, भारत में सर्वप्रथम सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कोयला का उत्खनन किस स्थान पर किया गया था? तो साथियों, रानीगंज में। रानीगंज आपका करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए, भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप कौन कौन से हैं? तो देखिए, भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप कौन कौन से हैं? तो साथियों, बैरन एवं नारकोंडम। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आएगा और दोनों अंडमान निकोबार में स्थित है। आगे देखिए, कैमरे में किस प्रकार के लेंस का लेंस को उपयोग में लाया जाता है? तो साथियों, कैमरे में किस प्रकार के लेंस को उपयोग में लाया जाता है? तो उत्तल lens. Option number A correct आएगा, उत्तल लेंस। आगे देखिए, इंद्रधनुष किस कारण बनता है? तो देखना, इंद्रधनुष किस कारण बनता है, तो जरूर आपको याद रखना है साथियों। देखिए, अपवर्तन और परावर्तन के कारण। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आएगा यहाँ। आगे देखिए, सोनार प्रयोग में लाया जाता है किसके द्वारा? तो साथियों, सोनार जो है ये नौ संचालकों के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा। आगे देखिए सभी साथी, हाल ही में कौन कैरेबियन प्रीमियर लीग खिलाड़ी ड्राफ्ट में शामिल होने वाले पहले भारतीय बने हैं?
तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा। हाल ही में कौन कैरेबियन प्रीमियर लीग यानी सीपीएल खिलाड़ी ड्राफ्ट में शामिल होने वाले पहले भारतीय बने थे? तो Irfan Pathan. Option number B correct आएगा, इरफान पठान। हाल ही में कौन अटलांटिक महासागर पार करने वाली विश्व की पहली महिला बनी है? तो साथियों याद रखना Aarohi Pandit. Option number B right answer आएगा। आगे देखिए, हाल ही में कौन समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला एशिया का पहला देश बन गया है? तो साथियों जरूर आपको याद रखना है, समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला एशिया का पहला देश बन गया है ताइवान। तो ताइवान करेक्ट आएगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, हाल ही में कौन आईसीसी मैच रेफरी पैनल में शामिल होने वाली पहली महिला बनी है? तो याद आपको रखना है GS Lakshmi. Option number B correct आएगा, जीएस लक्ष्मी। आगे देखिए, हाल ही में प्रसिद्ध त्रिशूर पूरम उत्सव आरंभ हुआ, यह किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों देखो, हाल ही में प्रसिद्ध त्रिशूर पूरम उत्सव आरंभ हुआ, यह किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों आप सभी साथियों को याद रखना है। देखो त्रिशूर पूरम उत्सव आरंभ हुआ, यह किस राज्य से? तो केरल से संबंधित है, याद रखना। आगे देखो, इनमें से कौन सा एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है? तो साथियों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, जिसको एशिया का नोबेल के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए, प्रतिष्ठित टॉयलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? साथियों देखना, प्रतिष्ठित टॉयलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो पर्यावरण सुरक्षा के क्षेत्र में। साथियों आप लोग सभी मिलकर क्लास लाइक कर दीजिए, क्योंकि बिल्कुल सुपर फास्ट क्लास आपको करा रहे हैं, आपके समय को बचा रहे हैं। ठीक है, देखिए इनमें से किसने द देखो the three mistake in my life पुस्तक के लेखक हैं? इनमें से कौन the three mistake in my life पुस्तक के लेखक हैं? तो चेतन भगत। याद रखना चेतन भगत आपका करेक्ट आएगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए, यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? तो साथियों यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आ गया आपका यहाँ। आगे देखिए, किसान दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो देखो किसान दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो साथियों तेईस दिसंबर को। याद रखिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आ गया, तेईस दिसंबर। आगे देखिए, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? तो देखिए सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? तो आप सभी साथियों को जरूर याद रखना है। देखो लेजर प्रिंटर, लेजर प्रिंटर आपका करेक्ट आ गया। माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है? माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है? तो याद रखना स्क्रॉल करना। ये माउस हो गया, यहाँ लेफ्ट की ये राइट की, बीच में एक स्क्रॉल करने के लिए व्हील होता है ना, उसका प्रयोग कि, किस लिए करते हैं? पेज को अप डाउन करने के लिए, यानी स्क्रॉल करने के लिए। आगे देखिए फ्लैश क्या है? तो साथियों फ्लैश क्या है? तो याद रखना रैम, रैम का फुल फॉर्म होता है साथियों रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये आप याद रखना। आगे देखिए, जॉर्डन और इसराइल के मध्य कौन सा सागर स्थित है? तो देखो जॉर्डन और इसराइल के मध्य में कौन सा सागर स्थित है? तो आप सभी साथियों को जरूर यहाँ याद रखना है, देख लीजिए।
मृत सागर साथियों, डेड सी, मृत सागर आपका करेक्ट आ गया, ऑप्शन नंबर सी याद रखना। आगे देखिए, एक संकरी गहरी तथा तीव्र ढाल युक्त किनारे वाली नदी घाटी को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए, एक संकरी गहरी तथा तीव्र ढाल युक्त किनारे वाली नदी घाटी को किस नाम से जाना जाता है? तो केनियन के नाम से, canyon. Option number A correct आएगा, केनियन, याद रखना। आगे देखिए, अंतिम क्वेश्चन ये रहा, जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में है? जावा और सुमात्रा द्वीप जो है ये किस देश में है? तो साथियों देखो, जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में है? तो याद आपको रखना है इंडोनेशिया में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आ गया साथियों, ठीक है, ये आप सभी साथियों को जरूर यहाँ याद रखना है। तो साथियों ये क्लास आपकी खत्म हो गई, बहुत ही कम समय में 12-13 मिनट में आपको आज का ये क्लास खत्म करवा दिए हैं। तो सभी साथी मिलकर क्लास को लाइक कर दीजिए आप, ठीक है, सभी मिलकर क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर करिए। नए साथी कोई भी है क्लास में, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, ठीक है। और मिलते हैं आप लोगों से अगली क्लास में, शाम में 7 बजे लगेगी आपकी अगली क्लास, ठीक है। तो तैयार रहना सभी साथी, शाम में 7 बजे, ठीक है। उसके बाद फिर रात में 8:30 बजे, ठीक है। ये दोनों लाइव क्लासेस हैं, तो आना है आप सभी को। उससे पहले इस क्लास को लाइक शेयर कर दीजिए, नए साथी जितने भी हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम, टेक केयर।